तो गाइस यहां पर मैं नभा को लेने आ गई हूँ स्कूल से और आज काफी लेट हो गया है वही पॉंट होती हूँ आज यसीन सो रहा था और वो सुबह से क्योंकि उठावा था कुछ गीजर का फिर से काम आ गया तो मैंने का चलो वो सोता रहा है मैं जाके नभा को ले आती हूँ तो अभी डेर बज़ी है और मैं आई हूँ नभा को लेने असलाम लेकूम और मैं वेलकम बैक टू माइन अधर एपिसोड ओफ एलो कैसे आप सब ठीक ठाक हैं खुश खुश आले हैं जहां भी रहें खुश रहें अज देखें चौबिसवा रोजा भी हो गया खेर खेरियत से माशाला से और बस अब चंद ही रोजे रह गए हैं चे अजरे और चेके दिखें हम पांच रम्दान हमारा माशाला से बहुत खबसूरत गुशर गुश गया नवाज आ चुकी है यह देखें अगर अभी तक अपने मेरे चैनल को सब्स्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्स्राइब कर दें वीडियो को लाइक कर दें और बैल तो मेंदी लेने तुमने मेंदी क्या करनी है स्कूल में बच्चियों को लगानी है चटी चटी सी बच्चियों को मेंदी लगानी घर पहुंच गए गर पहुंच के पता चला जी मेंदी चाहिए अब हम यहां आएं देखते हैं अगर हमें मेंदी मिल जाए तो गैज यहां पर हम लेमन लेने आए हैं ब्लैक देखते हैं बंसार से में लेमन मिलता है यह नहीं है यह ब्लैक लेमन है आपके पास काला लीमू ड्राइ है अच्छा उस तरफ देना अच्छा उस तरफ अच्छी है यहां पर सारे मसाले हैं सब्सक्राइब अच्छा उस तो गाइज यह है वो हॉस्पिटल जहां पर कॉसरिया का बच्चा पैदा हुआ है दिल तो चा रहा है कि जाके देखे मुबारिक दे खुशी का मौका है लेकिन पता नहीं वो होगी है नहीं होगी सो यह हो हॉस्पिटल अमनेका आपको दिकाएं बहुत ही बड़ा हॉस्पिटल है और बहुत जबरदस्ट हॉस्पिटल है लगोई धर आ चकए हैं शक्र बाहर बहुत शदीद गREMI एं, और गरमी स्टार्ट हो चुकी है और अजिना मुझे यह मैं इक दर के क का किसी client के लिए तो वो रिडि करते और आपको भी data teowar उसके बाद एक क्या कुछ करते हैं इसक तो बहु देह फोन को अगया की क्लाइन का फोन अगया कि मुदी घ्रइडी नीय। मैं खुद भी रेडी हो ऌरी हूँ कि हमें जाना है या शॉपिंग के लिए तो मैंने का देखू है यला करें अच्छी बनियों से ओपन करते हैं और पाने तो अच्छा आगया है जबर्दस्त तो गाइज देखें मंदी हमारी रेडी हो चुकी है और बस अब हम भेज रहे हैं क्लाइंट को वेट कर रहें या सीन अभी ले जा रहा है यह दिलिवरी लेकर चटनी अपने साथ रख लेते हैं सामने नीचे रख लेना चलो जी हो गया वाद भी आगया हम जड़ी जड़ी रेडी होते हैं मैंने वाले बाल बनाए है हाँ रेडी हो चुकी हूँ रेडी हो चुकी हूँ और यह माचो है यह मैं हूँ और मौसम बहुत और सूरत हसीन मौसम हमारे शेहर का टस्पिंग भी नजर आ रहा है so this is it ओ मैं अदरी खड़ी रहती चालो so guys यहाँ पे हम आ चुके हैं food street और इतना rush है यहाँ पे अब देखे हैं में चगा मिलती है नहीं क्योंकि हमने जल्दी से अफ़तारी अभी तक मैं वही मंदी बना रही थी जल्दी से ओपेजी फवाल आया अब हम निकल गए हम कोशिश करेंगे कि हमें जगा मिल जाए कहीं खाने की और हम कुछ खाब पी के थोड़ा बहुत और फिर रोजा को लेंगे और फिर उसके बाद हम जाएंगे so let's see दर क्या होता है पहले से ही लाइने लगी नहीं है बुकिंग जूई मी है लोग दर्वाजों में खड़े में मतलब कहा तो पैसा नहीं और कहा तो फिर ओ नहींजा सतरंगी दर आ गया है अच्छा so हम आ गए हैं चीजियस और लेट सी हम चीजियस आ चुके हैं और यहां पे जो हमें जगा भी मिल गई और यहां लगी नफ जगा मिल गई थैंक यू शारे अब नीचे चलती है खादी आटो वाँ जगा मिल के पहले सी बैटा हुआ है चलो यहां पे हमने चूज किया कि कौन सा पीज़ा काना है और चीज़े अवाने लगी है शोर बहुत ज़्यदा था यहां पे काफी लोग थे और उन्होंने सबकी टेबल्स पे एक जूस भी रखा और यह देखें मैंने का चाएं फवाद देखा हम जूस नहीं पिएंगे मैंने का नहीं भी मैं तो पीऊंगे क्योंकि जब तक रेड यह शर्बत ना पी होना तो तब तक आपकी अफ़तारी नहीं होती तो देखें हमारे पीज़ा जा चुके हैं और बहुत ही यमी लग रहे थे और बड़े टाइम पे उन्होंने सबको सर्फ किया और यह देखें दिस इस सो चीज़ी एंड यमी वाओ दिस इस सो टेस्टी बहुत ही मज़े का था और बस अफ़तारी जो है आज हमने पीज़ा से की यहां पर यह था कि अगर आप वन टाइम बाए करते हैं ड्रिंक तो फिर वो आपको रीफिल बार बार देते हैं तो मुबरा ने जब दुबारा मंगवाया और पीज़ा के उपर वो डाल रहा था सकीया वो ता ग्लास और वो बंदा डाल रहा था और एक दम से मुबरा के हा अब हम मौल जाएंगे अब हम अच्छी अफ़तारी थी गूर्ट इट वस फवाद थेंक यू फवाद अफ़तारी कराने का अब कुल प्रोट्स खाली है कुछ भी नहीं है क्योंकि अब ही अफ़तारी है लोग अफ़तारी बिजी है अभी थोड़ी देर में ना सब निकलें इद की शॉपिंग के लिए इस ताइम यह ताइम ऐसे जबरदस्ट है जहाँ जहाँ भी फ्यूल स्टेशन है थोजार वेरी थोड़ी पते नहीं क्या हो गया फ्यूल बहुतारी है बहुत ज़्यदा ही महंगा हो चुका है और फाइनली वी हैव रीश टू आर डिस्टिनेशन और रश अभी तना नहीं था क्योंके अभी अफ़तारी हुई थी तो इतना रश नहीं है हम क्योंके फाइन ये अफ़तारी के बाद निकल गए थे इसलिए अभी रोड्स पे इतना ट्रैफिक नहीं है रश नहीं है और अभी आहस्दा आहस्दा बढ़ेगा क्योंके लोग अराम से निकलते हैं अभी तो बिलकुल स्टार्टिंग है तो अच्छा है कि रश नहीं है और हम सकून से जो है अपनी मन्जिल पे पहुंच चुके हैं और गीगा मॉल आ चुका है अभी तक इदर लाइट्स नहीं लगी तो मेरा खाल से एंड और रमजान ये लोग लगाएंगे लाइट्स और यहां पे कुछ महंदी के स्टॉल्स गहरा भी अरेंज किये गए हैं और यह देखें यहां पे यह स्टॉल इन्होंने भाइर अरेंज किया वा है और भई हम तो यहां पहुंच गए थे तो चलें अब अंदर चलते हैं और अंदल का हाल देखते हैं कि क्या कुछ हो रहा है अंदर अबर अपनी में लॉगिंग कर कि विराइटी बिल्कुल भी नहीं थी चीजों की वही पुरानी चीजें पढ़ी हुई थी और वो एक होता है ना फैक्टर क्या आप कहते हैं वाओ वो फैक्टर था ही नहीं और मजा नहीं आ रहा था बस दबर दस्ती की चीजे लिए और मैं तो खेर लेना ही नहीं नहीं गर से ही कहा दिया था कि मैं कुछ भी नहीं लूंगी क्योंकि मेरे पास सूट पड़े वे थे एक दो मैं तीन चार दफ़ा िपहने थे मैंने का खैर हमें दूबारा होई पहन लूउंगी कोई फर्क नहीं पड़ आ बड़ था बर बरदस्टी दोबारा मुझे जिस चॉप नबाने लिए वा ले गए और दिखा दिखा के ना मुबरा मुझे वो कर रही है कि ममा ये ले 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 वा टैनी वेस तेखे महंगाई अतनी ज़्यादा हो गई है कि पहले जब हम इनी पैसों में तीन तीन सूट ले लिया क जोड़े पहने हम एक जोड़ा भी लेके अपनी एद गुजार सकते हैं सो दिस इस इट हमने इस तरह से किया सेवर पलाओ आगर आइसक्रीम के रंग देखे किते खुबसूरत है यहां से हमने ली ब्लू बेरी आइसक्रीम जो यहां की बहुत फेमस है और बहुत मज़े की और बहुत रीजनेबल है और सेवर पलाओ का यह देखे पैकेट इनन डमी कितना प्यारा बड़ा सा रखावा है तो जरूर ट्राइ कीजिएगा बहुत मज़े की होती है और बहुत रीजनेबल है कोई एक्सपेंसिव नहीं है तो यहां से हमने आइसक्रीम एंजॉई की और फिर हम घर चले गए असलाम अलेकूम हैं हम घर वापस आ चुके हैं रात के साड़े 10 बजे बड़ा कोई कम ने अपना काम कर लिया बड़ा मज़ा आया और अब जो शॉपिंग की हम आपको क्यों दिखाएं आप देखेंगे ईद वाले दिन आपको देखाएंगे हमने क्या क्या लिया आपको अच्छा लगा होगा अच्छा लगा तो लाइक कर दें सब्सक्राइब कर दें चैनल को और शेयर भी कर दें